Hello फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज आप Relative Motion का पार्ट सेकंड करने वाले हैं। पार्ट वन के अंदर अपन ने Relative Motion को वन डायमेंशन के अंदर समझा था और अभी तक आप लोगों ने वो पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे जाके वो पार्ट देख सकते हो। आज इस वीडियो के अंदर आप Relative Motion को टू डायमेंशन के अंदर करने वाले हैं और आज का जो अपना टॉपिक है वो है expression for the magnitude and direction of relative velocity. तो उससे पहले आप लोगों को रिजोल्व पार्ट के बारे में पता होना चाहिए भाई, क्या रिजोल्व पार्ट के बारे में पता होना चाहिए। अब ये क्या होता है वो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। तो मेरे पास ये कोई दो एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस। इसके अंदर कोई भी पार्टिकल है, ठीक है, या मान के चलो ये फोर्स है F1 या कोई पार्टिकल है, ठीक है। तो ये जो फोर्स F1 है ये थीटा एंगल बना रही है एक्स एक्सिस के साथ। अब क्या करना होगा, अपने को फोर्स F1 के कंपोनेंट करने होंगे भाई, किस डायरेक्शन में, एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में। अब इसके कंपोनेंट कैसे करते हैं वो ध्यान से सुनना। जिस साइड या जोन सी एक्सिस के साथ एंगल बन रहा होता है, I repeat, zone C axis के साथ एंगल बन रहा होता है उस साइड कोस थीटा आता है भाई। अब देखो F1 angle theta x axis के साथ बना रहा है तो एक्स एक्सिस की तरफ कौन सा कंपोनेंट कंपोनेंट आएगा, F1 cos theta, और दूसरी साइड साइन थीटा आता है भाई, क्या, F1 sine theta, ठीक है। I repeat, सबसे पहले क्या चेक करना होता है कि एंगल थीटा कौन सी एक्सिस के साथ वो गिवन पार्टिकल या गिवन फोर्स बना रही है। जोन सी एक्सिस के साथ एंगल थीटा बनता है उस साइड कोस आता है और उसके दूसरे साइड साइन आता है, ठीक है। तो F1 cos theta x axis के साथ, क्यों, क्योंकि इस साइड थीटा बन रहा है और दूसरी side F1 sin theta. एक एग्जांपल और लेते हैं। अगर मैं कहूं आप लोगों को ये F1 कोई फोर्स है और एंगल अल्फा बना रही है एक्स एक्सिस के साथ, F2 कोई फोर्स है एंगल बीटा बना रही है एक्स एक्सिस के साथ, ठीक है। तो अब आप लोगों को इसके कंपोनेंट करवाने हैं, किसके, सबसे पहले F1 के कंपोनेंट करेंगे। तो ध्यान क्या रखना है, F1 कौन सी एक्सिस के साथ एंगल बना रही है, तो F1 x axis के साथ एंगल अल्फा बना रही है, ठीक है। तो एक्स एक्सिस की तरफ कौन सा कंपोनेंट आएगा, F1 cos alpha. Y axis की तरफ कौन सा कंपोनेंट आएगा, F1 sin alpha. अगर मैं आप लोगों से F2 के बारे में बात करूं तो सबसे पहले क्या चेक करना होता है कि F1 F2 जो फोर्स है वो कौन सी एक्सिस के साथ एंगल बना रही है, तो ये एक्स एक्सिस के साथ एंगल बीटा बना रही है, तो एक्स एक्स एक्सिस की तरफ कौन सा कंपोनेंट आएगा, कोस वाला कंपोनेंट आएगा, यानी कि F2 cos beta. Similarly दूसरी साइड की तरफ F2 sin beta, ठीक है भाई। ये कंपोनेंट होते हैं, इनको आप रिजोल्व पार्ट बोलते हैं, ठीक है। इनका आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके अंदर नोट डाल के बात लिख लो कि जोन सी एक्सिस के साथ एंगल बनता है, जोन सी एक्सिस के साथ एंगल बनता है उस एक्सिस की तरफ उस फोर्स का कंपोनेंट कोस में आता है, ठीक है, और दूसरी साइड की तरफ साइन में आता है।
तो अब अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, expression for the magnitude and direction, expression for the magnitude and direction of relative velocity. अब इसके अंदर जनरली अपन ने क्या समझना है, relative velocity को टू डायमेंशन में, और ये वाला भाई वर्किंग रूल भी है। आगे जितने भी एग्जाम्पल होंगे इसी वर्किंग रूल से सारे के सारे एग्जाम्पल होंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या लिया है, consider two particle P and Q moving with velocity u and v, making angle alpha and beta with x axis. तो क्या लिए हैं, दो पार्टिकल हैं जो कि मूव कर रहे हैं u और v velocity के साथ, और x axis जो अपनी x axis है उसके साथ एंगल अल्फा और बीटा बना रहे हैं, ठीक है। तो मैं इसको शो करता हूं आप लोगों को। ये मेरे पास y axis है, ये मेरे पास x axis है। इसने बोला है दो पार्टिकल है, तो सबसे पहले ये एक पार्टिकल हो गया मेरे पास, ये सेकंड पार्टिकल हो गया, ठीक है। ये पार्टिकल u velocity से मूव कर रहा है, पार्टिकल का नाम है p। ये पार्टिकल v velocity के साथ मूव कर रहा है, इसको स्मॉल v ले लेना, ठीक है, क्या ले लेना, स्मॉल v। और ये पार्टिकल क्या है, q। अब इनको ओरिजिन से मिला दो, ठीक है। अब इसने बोला है कि जो P particle है वो x axis के साथ अल्फा एंगल बना रहा है, तो इसको अल्फा बना दो। फिर कहा है कि जो Q particle है v velocity के साथ मूव कर रहा है और x axis की जो x axis है उसके साथ बीटा एंगल बना रहा है, तो मैं अब यहां पर बीटा एंगल बना देता हूं, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में अपने को क्या फाइंड आउट करना है, relative velocity of P with respect to Q, ये फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है, relative velocity of P with respect to Q। लिख देता हूं, relative velocity of P with respect to Q, ठीक है। पहला स्टेप क्या था कि सबसे पहले आपको पार्टिकल लोकेट करने हैं और वो एक्स एक्सिस की साइड या वाई एक्सिस की साइड से कौन सा एंगल बना रहे हैं वो बनाना है। उसके बाद आपको मानना है कि let V P Q is the relative velocity of P and Q making angle theta with X axis. यानी कि तीसरा स्टेप क्या है कि आपको मान लेना है वी पी क्यू क्या है, relative velocity है। क्या है, relative velocity. ये मैंने नाम दे दिया वी पी क्यू। और ये एक्स एक्सिस की तरफ से एंगल कितना बना रही है, थीटा। यहां पर भाई क्यू और थीटा में कंफ्यूज नहीं होना है। क्यू को मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा और जो थीटा होगा उसको मैं कुछ इस तरह से लिखूंगा, ठीक है।
तो मैंने क्या बना लिया थर्ड स्टेप में, वी पी क्यू बना लिया, Relative Velocity किसकी, relative velocity of P with respect to Q and making angle theta with X axis. अब अपने को वन डायमेंशन के अंदर वी पी क्यू का फॉर्मूला पता है क्या होता है, वी पी क्यू यानी कि relative velocity of P with respect to Q क्या होती है, वो होती है वी पी यानी कि velocity of particle P minus velocity of particle Q। अब क्या करने होंगे अपने को, ये तो कोई भी पार्टिकल है किसी भी कोऑर्डिनेट के अंदर, अब इस पार्टिकल को अपने को एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट में रिजोल्व करना पड़ेगा। तो सबसे पहले वी पी क्यू को रिजोल्व कर रहा हूं, ठीक है, रिजोल्विंग कंपोनेंट ऑफ VPQ, इसको क्या बोलेंगे, relative velocity of P with respect to Q along X axis and Y axis. अब करो कंपोनेंट, किसके करने हैं, VPQ के। एंगल कौन सा बना रहा है, थीटा, किसके साथ, एक्स एक्सिस के साथ। अब जोन सी एक्सिस के साथ थीटा बनाता है तो उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, VPQ cos theta. और दूसरी साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, वो आता है VPQ sine theta. तो मैं क्या कर रहा हूं, एक्स एक्सिस वाले यहां पर लिख रहा हूं, यानी कि VPQ cos theta, और वाई का यहां पर लिख दिया VPQ sine theta. अब देखो VPQ, अब इसका फॉर्मूला क्या होता है Relative Velocity का, velocity of P minus velocity of Q, यानी कि velocity of particle P minus velocity of particle Q। तो अब अपने को वेलोसिटी भी फाइंड आउट करनी होगी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में। तो एक्स एक्सिस में सबसे पहले मेरे को क्या करनी है, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल P क्या है, देखो u velocity के साथ मूव कर रहा है, एंगल कितना बना रहा है, अल्फा, कौन सी एक्सिस के साथ, एक्स एक्सिस के साथ। तो जोन सी एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, कोस वाला। तो ये वेलोसिटी कितनी है, u, तो इस साइड कौन सा आ जाएगा, u cos, u cos alpha. ये क्या है, p पार्टिकल की वेलोसिटी, मैं लिख देता हूं यहां पर, ठीक है। अब दूसरी साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, साइन का, तो VP की ये आ गया u sin अल्फा, यानी कि दूसरा कंपोनेंट दूसरी एक्सिस की तरफ आया u sin अल्फा। अब देखो मेरे को क्या चाहिए, velocity of particle P along X axis, वो कितनी आई है, velocity of particle P along X axis ये आई है u cos अल्फा, माइनस का साइन। अब v क्यू चाहिए, यानी कि velocity of particle P along X axis, sorry velocity of particle Q along X axis, वो कितनी आई है, देखो ये मेरे पास क्या है, क्यू पार्टिकल है। अब इसकी वेलोसिटी एक्स एक्सिस की तरफ चाहिए मेरे को, ठीक है, यानी कि वी क्यू चाहिए मेरे को, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल क्यू। वो कैसे करेंगे, सबसे पहले एंगल देखेंगे कौन सी एक्सिस के साथ बना रहा है, तो ये एक्स एक्सिस की साइड कौन सा एंगल बना रहा है, बीटा, तो जोन सी साइड एंगल बनता है उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, कोस में, तो ये आ जाएगा V cos beta, और दूसरी साइड कौन सा कंपोनेंट आएगा, वो आएगा v sin beta. ठीक है भाई, तो अब मेरे को क्या चाहिए, वीपी मेरे को मिल गया u cos alpha, और वी क्यू चाहिए तो ये है मेरे पास v cos beta, यानी कि एक्स एक्सिस की तरफ जो मेरी वेलोसिटी आई है वो आई है V P Q cos theta. ये किसका कंपोनेंट है, Relative Velocity का। अब ये क्या होता है, V P minus V Q, यानी कि u cos alpha minus v cos beta. ठीक है भाई, अब मेरे को relative velocity of particle P with respect to Q along Y axis चाहिए भाई, तो उसके लिए क्या फॉर्मूला है, relative velocity of particle P with respect to Q, तो उसके लिए VP minus V Q along Y axis. तो बताओ अब क्या है, तो जो पार्टिकल की वेलोसिटी है, P particle की वेलोसिटी अलोंग वाई एक्सिस, वो क्या है, पार्टिकल P की वेलोसिटी अलोंग वाई एक्सिस ये आई u sine alpha minus velocity of particle Q along y axis, ये है v sin beta. ये होता है भाई कंपोनेंट वाला पार्ट, और ये उन लोगों को समझ में आएगा जिन्होंने पार्ट वन देख रखा है। इस इक्वेशन को मार्क कर दो फर्स्ट और इस इक्वेशन को मार्क कर दो सेकंड। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं। सबसे पहले माइंड में क्या आना चाहिए, जिसका कंपोनेंट चाहिए होता है उसको देखते हैं कि एक्स एक्सिस के साथ एंगल बना रहा है या वाई एक्सिस के साथ। अब मेरे को पी पार्टिकल की वेलोसिटी का कंपोनेंट चाहिए एक्स एक्सिस के अलोंग, तो सबसे पहले मैं देखूंगा कि जो मेरा पी पार्टिकल है, ठीक है, वो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, वो बना रहा है अल्फा। तो ये एक्स एक्सिस की साइड बना रहा है अल्फा, तो जिस साइड अल्फा बनता है या जिस साइड एंगल बनता है उस साइड कौन सा कंपोनेंट आता है, कोस वाला, और दूसरी साइड साइन वाला। तो यही फॉर्मूला मैंने यहाँ लगाया है और ये मेरे पास क्या मिल गई, इक्वेशन मिल गई। ठीक है, इसको लिखो तो अच्छी बात है, ना लिखो तो भी अच्छी बात है। ये जस्ट मैंने आप लोगों को समझाने के लिए लिखा है, बुक में ये डायरेक्ट लिखा हुआ है। तो ये क्या है, we cos theta लिखा हुआ है बुक में, बट एक्चुअल में ये है क्या, V P Q cos theta, यानी कि relative velocity of P with respect to Q along X axis. ठीक है, इसको अगर मैं प्रोनाउंसिएशन करूं या क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे relative velocity of particle P with respect to Q along X axis. अब मैं इसको क्या बोलूंगा, relative velocity of particle P with respect to Q along कौन सी एक्सिस है बताना, वाई एक्सिस। बिल्कुल ठीक है, कौन सी एक्सिस है, वाई एक्सिस। अब मैं क्या करूंगा, पी पार्टिकल एक्स एक्सिस की तरफ क्या है और पी पार्टिकल वाई एक्सिस की तरफ क्या है, क्यू पार्टिकल एक्स एक्सिस की तरफ कितनी वेलोसिटी है और क्यू पार्टिकल की वाई एक्सिस की तरफ कितनी वेलोसिटी है, उनको एक साथ लिख लूंगा। ठीक है, ये मेरे पास क्या आ गई भाई, इक्वेशन आ गई। अब उसके बाद तो सिंपल स्टेप है, जो आप लोग कर सकते हो, फिर भी मैं करवा देता हूं। तो सबसे पहले क्या करना है भाई, आपको स्केयरिंग और एडिंग करनी है इक्वेशन फर्स्ट की। तो इसको स्केयर करो और ऐड करो, ठीक है। ये वी पी क्यू लिखा हुआ है ना, इसको एज इट इज लिखना, V P Q square cos square theta plus left hand side की स्केयरिंग और एडिंग कर रहा हूं भाई, V P Q square sine square theta equal to, इसका स्क्वायर करेंगे u cos alpha minus v cos beta का whole square plus u sine alpha minus v sine beta का होल स्क्वायर, ठीक है भाई। अब क्या करो, इसमें से V P Q square common निकालना। अगर मैं कॉमन निकाल लेता हूं तो ये मेरे पास आ जाएगा cos square theta plus sine square theta, और आप लोग अच्छी तरह जानते हो क्या, sine square theta plus cos square theta ये क्या होता है भाई, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी से वन होता है। अब इसको ओपन करो कैसे, ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B. Open करो भाई, यू का स्क्वायर ए का स्क्वायर कर दिया, ठीक है, प्लस बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर क्या आएगा, V square cos square beta. यार साथ साथ बोलो इस तो, ये तो स्क्वायर तो पता ही आप लोगों को, होल स्क्वायर का फॉर्मूला तो पता ही है। अब क्या होगा, आएगा टू ए बी यानी कि टू कोस अल्फा और वी कोस बीटा। सिमिलरली इसको ओपन करो, प्लस का साइन इसको ओपन करो, मैं देख लेता हूँ भाई नीचे दिखाई दे रहा है क्या, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। तो ये आ गया मेरे पास, इसको ओपन कर रहे हैं भाई, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और ये मेरे पास आ जाएगा भाई माइनस का टू ए बी। यहां तक किसी को कोई दिक्कत भाई? ऊपर वाला रफ कर रहा हूं भाई, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हो, आपके पास मैंने टाइम दे दिया स्क्रीनशॉट लेने का, ठीक है। जस्ट इसको सोल्व करना है अब तो, और कुछ भी नहीं है। इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड तो आप लोगों को याद हो भी गई होगी, बाकी उनकी जरूरत पड़ेगी एक बारी और, फिर बाद में बता देंगे आपको। तो अब ये क्या हो गया, ये वन हो गया, तो इसको मैं लिख सकता हूँ वी पी क्यू का स्क्वायर इक्वल टू, इस साइड देखो यू स्क्वायर यू स्क्वायर, दोनों में से यू स्क्वायर कॉमन लो, अगर प्लस का साइन है बीच में यू स्क्वायर कॉमन लेता हूं तो ये बनेगा cos square theta plus sine square theta, sine square theta plus cos square theta.
सॉरी अल्फा है, थीटा नहीं है, अल्फा, ठीक है। अब इनमें से we square common लो, इसमें से और इसमें से we square common लो, तो ये मेरे पास आएगा प्लस का sine v square sine square beta plus cos square beta, ठीक है। अब कौन सी टर्म बच गई, अब मेरे पास टर्म बच गई ये वाली। अब इनमें से देखो कुछ कॉमन आ रहा है क्या, इनमें से आ रहा है भाई कॉमन प्लस का, इनमें से कॉमन आ रहा है माइनस का टू you we common निकाल लो, ठीक है, माइनस का टू you और we common निकाल लो, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, माइनस का निकाला तो ये प्लस का cos alpha cos beta, plus का निकाला है तो बीच में प्लस का ही साइन आएगा, ये आएगा मेरे पास साइन अल्फा और साइन बीटा। अब आप लोग समझदार हो, ये क्या हो जाएगा भाई, ये वन हो जाएगा, sine square theta plus cos square theta one, और ये मेरे पास फॉर्मूला होता है भाई किसका, कोस अल्फा माइनस बीटा का, ठीक है। ये मेरे पास फॉर्मूला बन गया किसका, कोस अल्फा माइनस बीटा का। तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, V P Q square equal to U square plus V square minus two U V, और ये मेरे पास कोस अल्फा माइनस बीटा। ये क्या आ गया भाई मेरे पास, ये आ गया magnitude, magnitude of relative velocity in two dimension, magnitude of relative velocity in two dimension. अब अपने को क्या निकालनी है, डायरेक्शन निकालनी है। अब डायरेक्शन निकालने के लिए क्या करेंगे, जो इक्वेशन फर्स्ट थी और सेकंड थी वो आप लोगों को याद होगी भाई, मुझे तो याद है। क्या थी, V P Q cos theta, वो क्या था, U cos alpha minus V cos beta, और V P Q sine alpha, यानी कि वाई एक्सिस की तरफ क्या थी, वो थी U sine alpha minus V sine beta. अब मैं क्या कर रहा हूं भाई, ये मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट थी, ये मेरे पास इक्वेशन सेकंड थी, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, डिवाइडिंग सेकंड बाय फर्स्ट, क्या कर रहा हूं, डिवाइडिंग सेकंड बाय फर्स्ट, करो डिवाइड, ये मेरे पास आ जाएगा वी पी क्यू, सेकंड क्या है मेरे पास, सेकंड को ऊपर लिखना है और फर्स्ट को नीचे, तो V P Q sine theta equal to U sine alpha minus V sine beta upon V P Q cos theta, और ये मेरे पास आ जाएगा, डिवाइड करेंगे तो U cos alpha minus V cos beta.
जनरली अपन ने क्या किया, सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट के साथ डिवाइड किया, ठीक है। ये अपने पास फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन थी, तो मैंने क्या किया, ऊपर सेकंड इक्वेशन लिख दी और नीचे फर्स्ट इक्वेशन लिख दी और दोनों को डिवाइड कर दिया। अब यहाँ से मेरे पास क्या हुआ, V P Q V P Q से कैंसिल हो गया, और अपने को पता है क्या टेन थीटा क्या होता है भाई, अपने पास टेन थीटा होता है sine theta by cos theta, ठीक है। तो यहाँ से sine theta by cos theta को मैं क्या लिख सकता हूँ, टेन थीटा। तो लिखो इसको, ये मेरे पास tan theta equal to U sine alpha minus V sine beta upon U cos alpha minus V cos beta. तो मेरे पास ये किसका फॉर्मूला आ गया भाई, ये फॉर्मूला आ गया डायरेक्शन के लिए। किसके लिए फॉर्मूला आ गया, डायरेक्शन के लिए। और जो ये वाला फॉर्मूला था ये किसके लिए था, magnitude के लिए। तो डायरेक्शन के लिए ये, और V P Q equal to under the root, square है, दोनों साइड अंडर रूट लेंगे तो ये हो जाएगा mu square plus two U V, mu नहीं है U V cos alpha minus beta. तो ये मेरे पास किसका फॉर्मूला आ गया था, magnitude का, ठीक है। यहाँ से मैंने क्या किया, दोनों साइड रूट ले लिया, तो ये स्क्वायर कैंसिल, तो V P Q relative velocity of P with respect to Q, तो ये किसका फॉर्मूला आ गया मेरे पास, magnitude का। तो ये थी भाई अपने पास Relative Motion के अंदर 2D में कैसे करने हैं, ठीक है। सबसे पहले अपने को दो पार्टिकल लेने हैं, फिर उन दोनों की Relative Velocity लेनी है, उनके कंपोनेंट एक्स एक्सिस वाले अलग से, वाई एक्सिस वाले अलग से। फिर क्या करना है, दोनों को स्क्वायर करना है और ऐड करना है। अपने को यहाँ से क्या मिल जाएगा, magnitude मिल जाएगा। फिर डायरेक्शन के लिए क्या करेंगे, सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड कर देंगे। तो यही स्टेप अपने को एग्जाम्पल्स के अंदर फॉलो करने हैं। तो thanks for watching creative study Ak. Next video में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।